बिग बोस OTT 3 के बाद अब सल्मान खान का रियालिटी शो बिग बोस 18 जल टीवी पर आने के लिए पूरी तरीके से तैयार है इस शो को लेकर आए दिन नए अपडेट सामने आ रहे है शो को सल्मान खान ही होस्ट करने वाले है ये बात तो कनफॉर्म ही है लेकिन अब सल्मान के साथ एक नए होस्ट के होने की भी बात सामने आ रही है आखिर कौन है ये नए होस्ट जिसके सल्मान खान के साथ होस्ट करने की बात सामने आ रही है चलिए आपको भताते हैं पिशले महीं ने किस जून को शुरू हुआ रियालिटी शो बिग बोस OTT3 जिसको इस बार बॉलिवुड एक्टर अनेल कपूर ने होस्ट किया था इसी महीं ने 2 अगस्त को खतम हुआ है जिसके बाद अफ़ेंस बिग बोस 18 के आने का बेसबरी से इंतजार कर रहे है जिसको हमेशा की तरह इस बार सलमान खान ही होस्ट करने वाले है इस भी शो को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई जिसने सभी को हैरान कर दिया इटाइम्स की रिपोर्ट के मताबिद बिग बोस 16 के एकस कंटेस्टेंट अबदूरोजिक इस बार सलमान खान के साथ बिग बोस 18 सीजन को होस्ट करने वाले है ताजिकिस्तानी सिंगर और बॉकसर अबदूरोजिक को रियालिटी शो के निर्माताओंने आने वाले सीजन म है अब दूने इस बारे में बात करते हुए कहा मैं बिग बोस 18 में इस किरदार के लिए वापस आकर काफी खुश हूँ बिग बोस 16 में मेरा समय खुबसूरस सफर था और मैं इन स्पेशल सेग्मेंट में अपनी एनरजी लाने के लिए काफी जादा एकसाइटेड हूँ मै मैं अपनी भाशा और सिंगिंग स्किल पर भी काफी मेहनत कर रहा हूँ ताकि शुनिचित हो सके कि मैं अपना बैस दे सकूँ मैं दर्शिकों को ये दिखाने के लिए इंतजार नहीं करा सकता कि हमारे पास क्या है अब तूने वादा किया है कि वे बिग बोस 18 में एंटेट कर रहा हूं जिनकी हमने प्लैनिंग की है ये रोमान से भरा सीजन होने वाला है और मुझे उमीद है कि मैं कुछ ऐसा खास लाओंगा जो दर्शिकों को पसंद आएगा एक यूनीक सफर का वादा करने के लिए देखते रहिए बता दे बिग बोस 16 में नजर आने के बाद अ टीना दत्ता शुम्बल तोकिन खान जैसे कंटेस्टेन नजर आये थे जिसके साथ ही उनकी दोस्ती काफी अच्छी हो गई थी शो में अब्दुरोजिक के सफर को काफी पसंद किया गया था हर कोई उनके साथ मस्ती मजाग किया करता था